जैसा कि आपको पिछले लेक्षर में मैंने बताया था आज से हम एंटिजन एंटिबॉडी रियक्शन के बार में पढ़ेंगे आज एंटिजन एंटिबॉडी रियक्शन चैप्टर का यह पहला हम Only देखने वाले हैं पहला पार्ट है यह नहां पर आप उस रियक्शन के बारे में चांदकारी लेगे बेसिक्स के बारे में आप जानकरी लेंगे यह इस्पेस्फिक केमिकल इंटरेक्शन है बेट्वीन एंटिबॉडी जिने बी सेल्स जो कि वाइट ब्लड सेल्स याने कि लिंफोसाइट है उसके माध्यम से प्रड्यूस हो रही है और एंटिजन जो कि किसी भी नॉन सेल्फ नेचर का हो सकता है उनके बीच में इम्म्यून रियक्शन के दोरान किस प्रकार से इंटरेक्शन होता है उसके बारे में बात करेंगे और कैसे उसको हम डाइगनॉज करते हैं यह हमारा महत्पुनिश्यू होदा मैं डॉक्टर प्रकाश सब्सक्राइब करते हैं सबसे पहले आप याद रखिए कि एंटीजन और एंटीबोडी के जुड़ने की जो फंडामेंटल प्रसेस है वह हम उसे अग्लूटिनेशन केहते हैं सबसे पहले रिचाइड गोल्ड बर्ग ने 1952 में एंटीजन एंटीबोडी रियक्षिन के बारे में बताया था इसी कारण इसको गोल्ड बर्ग थियोरी भी कहा जाता है आप जानते कि कई प्रकार के एंटीजन और एंटीबोडी हो सकते हैं लेकिन जो एंटीजनिक डितरमिनेंट है जिसको हम एंटीजन कह रहे हैं simply एंटीजनिक गतर्मिनिंट जो एंटीजन पर है उसको हम एपईटाप कहते हैं système याद रहें एटीजनिक जो डितरमिनेंट है एंटीजन पर उसको हम क्या बोल रहें एपिटॉप इसकी पहचान एंटीबोडी पर मौजूद पेराटॉप के माध्यम से की जाती है और इनके बीच में जो रिलेशन होता है वह वैसा ही होता है जैसा लॉक एंड की में होता है तो यह पेराटॉप्स है कहां पर जो पॉलिपेप्टाइट चेहन है उसके वेरियवल रीजन में और वहां पर आपको हाइपर वेरियवल रीजन दिखेगा तो यहां पर लॉक एंड की की तरह यह एक दूसरे से जुड़ जाते हैं दूसरा आप याद रखिए एंटीजन और एंटीबडी जो जुड़ रहे हैं एपिटॉप और पेराटॉप जो जुड़ रहे हैं वहां पर किसी भी प्रकार का कोई कोवलेंट बॉन्ड फॉर्म न एक इलेक्ट्रोएस्टेटिक इंट्रेक्शन हाइडागे। जिन बॉन्ड वंडर वाल फॉर्स केंश एड्रोथ इंट्रेक्शन यह सारी चीजी वहां पर आपको देखने को मिलेंगे। और क्योंकि यहां वीकण्स हैं तो यह जो बॉंड फ्रॉम हो रहे हैं यहे जो ईज को मिलेगी तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसमें नॉन कोवलेंट बॉंड्स लाइक्ट्र स्टेटिक इंट्रेक्शन हाइड्रोजन बॉंड वॉंडर फॉर्सेज हाइड्रोफोविक इंट्रेक्शन इन्वाल होते हैं तो इस कारण से यहां पर कुछ इंडारेक्ट आपको जैसे इंटर्फेशल वाटर मॉलेक्ट्यूल्स जो है उनके माध्यम से भी कई बार आपको यहां पर इंट्रेक्शन देखने को मिल जाएगा इस तरह की चीज़ों को हम क्रॉस रियक्टिविटी कहते हैं यहां पर कुछ हद तक आपको इस पेस्विसीटी तो है जैसे मैं आपको क्याक ना हूँ लेकिन यहां कभी कबार आपको क्रॉस रियक्टिविटी भी देखने को मिल जाएगी तो इनके बीच में हाई एफिनिटी होती है लोग इंट की के रूप में यह चीज़ यहां रखें यहां दो टाम आते हैं एक आता है एफिनिटी और दूसरा आता है एवीडिटी जो टर्म है वह हम यूज़ करते हैं ओवरॉल इस्ट्रेंथ अप दो बाइंडिंग ओफ एन एंटिबोडी टू एंटिजन जो कि उस पर्टिकुलर यहां पर आप थोड़ा से कंफूज होंग है लेकिन स्टनभी यहां समझ कि जो टेंट टौप है वह एपि टॉप से जो कि किसी do anorgan का एक सकते हैं जरूरी नहीं कि एक जो और यह बाहरी इस पे एक ही किदेंट हो हो एक ही एपिटॉप हो उस पर एक से अधिक हो सकते हैं तो जो एंटीबोडी का प्राटॉप है वह एंटीजन के एपिटॉप से जो ओवरॉल स्टेंथ है बाइडिंग की उसको हम एविडिटी कहते हैं तो एक एंटीबोडी के लिए जो ओवरॉल होगी यह याद रखिए कि इंट्रेक्शन हो रहा है लेकिन ओवरॉल जो एविडिटी होगी एक बडी के लिए वह सम्टोटल होगी सारे के सारे उस पर महजूत पेरा टॉप और सारे अंटिजेनिक डीटर्मिनेंस के है तो sum of strengths of individual antibody antigen interaction ठीक है और single epitop और single paratop कितनी strength के साथ एक दूसरे से interact कर पाते हैं वो उसकी affinity कहलाती है कि कि किस तरीके से वो एक दूसरे के साथ में interact कर रहे हैं कि इतनी strength के साथ तो affinity अगर किसी की कम है लेकिन antibody polyvalent है तो avidity उसकी बढ़ जाएगी यहां पर avidity और affinity को हम पता लगाते dissociation constant से जिसके बारे में अभी आपको में ज्यादा बताने वाला नहीं हूं यह आपका पार्ट नहीं आता तो इन properties को देखने के लिए कि कितना है यह property किस तरीकी है एंटिजर एंटिबडी रियक्ट कर रहें या नहीं कर रहें इमीनो ऐसे हम यूज करते हैं यह diagnostic test है नेक्स्ट हम आगे बढ़ें तो आपका जो पॉइंट आता है जो दे रखा है वो है इमीनो से क्या है यह इमीनो से यहां दो शब्द है इमीनो और यानिके टेश्ट ठीक है तो यह यह बायो केमिकल टेश्ट है यह बायो केमिकल टेश्ट है जिनके माध्यम से यह मीजर किया जाता है यह मीजर में दोनों चीज़ आती है तो जैंस याने पॉजिटिव या नेगेटिव जिसको आप क्वालिटेटिव भी कह सकते हैं और दूसरा क्वांटिटिव कंसंट्रिश्य जिसको आप क्वांटिटिव भी कह सकते हैं तो बायो केमिकल टेश्ट जिनके माध्यम से क्वालिटी और क्वांटिटिव यह कंसंट्रेशन मेक्रो मॉलेक्यूल की या इसमर मॉलेक्यूल सॉलिशन में जो है उसकी पतार लगाई जाती है एंटीवोडी या एंटीजन का यूज करके त तो हम माध्यम में मौजद एंटीजन का पता लगा रहें और हम एंटीजन का अगर यूज कर रहें तो माध्यम में मौजद एंटीवोडी का पता लगा रहें इस प्रकार से यहां दो चीजें होगे एंटीजन डिटेक्शन ऐसे और एंटीबोडी डिटेक्शन असे जब हम हम एंटीजन का प्रता लगा रहें तो यहां पर दो प्रकार के ऐसे होंगे पहला क्वालिटेटिव और दूसरा क्वांटिटेटिव तो क्या है यहां प्रिंसिपल यह है कि एंटीबडी और एंटीजन अगर एक दूसरे के लिए बने हैं तो निश्चित तोर पे उनके वीच में इंट्रेक्शन होगा और यदि एंट्रेक्शन होता है तो उस इंट्रेक्शन को पहचानना यह इसके पीछे एक प्रिंसिपल है तो जब कभी यहां कई प्रकार के इम्मीनिय में से काम में आते हैं उनके बारे में हो आगे कुछ और जानकारी लेंगे लेकिन जब कभी भी एंटिजिन और एंटीबडी का complex बनता है तो विभिन प्रकारों से विभिन माध्यमों से जैसे कि सिगनल जैसे कि लेबिल या और कोई detection के माध्यम से radiation भी हो सकता है color change भी हो सकता है fluorescence भी हो सकता है light emission भी हो सकता है कई तरह के माध्यम हो सकते हैं उनके माध्यम से उसकी उपस्तिती अनपस्तिती या उसकी मात्रा के बारे में पता लगाना है तो हम बेसिकली ऐसे को दो पार्ट में बाढ़ सकते हैं qualitative और quantitative qualitative में positive या negative है कई बार false negative result भी देखने को मिल जाते हैं जब quantity या तो बहुत जादा है या बहुत कम है qualitative जहां हम मात्रा का पता लगाते जादा reliable टेस्ट हैं यह और यहां जनरली हम सीरियल डाइलूशन मेथड वगेरा का इस्तेमाल करते हैं नेक्स्ट जो हमारा topic होगा हम इन इमिनवेसे के बारे में कौन सी classical टेक्निक्स हैं कौन सी modern टेक्निक्स हैं और कौन-कौन सी प्रमुक प्रकार हैं जिसे precipitation टेस्ट गेरा इनके बारे में हम नेक्स्ट रंसे जानकारी लेंगे आज का टॉपिक यही समाप दन्यवाद